हाँ भाई, क्या हाल है? तो यार देखो, मेरी आज तुम लोगों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो एंड तक देख लेना और इस वीडियो को कोई गॉडल या फिर सोल के फैन की तरह ना देख के एक इंसान की तरह देखना। काफी सारे लोगों का ये कहना है कि neyoo के ऊपर वीडियो बना रहे हैं, neyoo को टारगेट करा जा रहा है, वो इस वजह से करा जा रहा है क्योंकि GODL Ke Against जा रहे हैं। तो यार शायद तुम लोग भूल गए हो कि neyoo carnival gaming का क्रिएटर है और मेरा और बाकी लोगों का भी एग्जैक्ट सेम रिएक्शन होता, चाहे ये हरकत कोई दूसरा क्रिएटर करता या फिर neyoo चाहे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में होता। इसका लेना देना किसी ऑर्गेनाइजेशन से नहीं है, साफ साफ bgmi community और इंसानियत के नाते है। अब इसमें दो तरीके के समुदाय आगे आ रहे हैं ये हरकत होने के बाद में, जिसमें से एक का कहना है कि neyoo ने तो कोई भी गलत काम किया ही नहीं, हमारा तो फुल सपोर्ट है, और दूसरे समुदाय के लोगों का कहना है कि neyoo तो गलत है, हमने मान लिया, लेकिन ऐसी हरकतें तो बहुत सारे लोगों ने कर रखी हैं। इसका एग्जाम्पल, उसका एग्जाम्पल मेरे ट्विटर इंस्टाग्राम दोनों पे इतनी सारे लोगों की क्लिप्स में मुझे टैग कराई है दिखाने के लिए, ये जस्टिफाई करने के लिए कि अगर तुम्हें ये बातें करनी है तो neyoo पे नहीं, neyoo के साथ साथ हर किसी पे करो। तो पहले समुदाय को तो हम इस वीडियो के दूसरे पार्ट में अच्छे से लपेटेंगे। दूसरे समुदाय के लिए सिंपल सी एक बात कहना चाहूंगा कि आप लोग रिएक्शन निकाल रहे हो कि इस स्ट्रीमर ने इस बंदे को चैट में इस तरीके से बोला, उसमें चैट ने क्या बोला था, सामने वाले ने क्या बोला था, दूसरी साइड क्या थी, जब तक ये पता ना हो, जब तक कॉन्टेक्स्ट ना पता हो, तब तक उन चीजों पे कमेंट करना मेरे हिसाब से बिल्कुल भी सही नहीं होता है। स्पेशली ये वो जमाना है जहाँ पे कोई तुम्हें अगर दो गाली देगा तो तुम पलट के चार गालियां दोगे ही दोगे। अब उन चार गालियां देने वाली चीजों को कोई दिखा के तुम्हें गलत दिखाने की कोशिश करे तो उसमें वो दूसरा बंदा बेवकूफ कहलाता है। हालांकि दो क्लिप जरूर थी ऐसी जिसमें एक बंदे ने निर्भया का केस दिया था कि ऐसा हाल कर दूंगा तेरा कि निर्भया के साथ में भी नहीं हुआ था, और एक बंदे ने एक पूरी कास्ट को गाली दी थी एज एन इंसल्ट यूज करते हुए उसकी गाली को इस्तेमाल किया था। इन दोनों केसेस में मैं बिल्कुल भी इन चीजों को सपोर्ट ना तो करता हूं, ना मैंने अपनी वीडियोस लाइव स्ट्रीम में कभी किसी को गाली या इस तरीके के शब्दों का प्रयोग किया है और ना ही कभी करूंगा। अब तुम बोलोगे कि neyoo को ही क्यों कवर कर रहा है, फिर उन लोगों को भी कवर कर अगर तू उनको सपोर्ट नहीं करता। तो neyoo वाला केस बहुत ज्यादा अलग है, इसको हम वीडियो के अंत तक कवर करेंगे, तो रुक जाना गाली देने से पहले। और उसके बाद भी अगर तुम्हें गाली देनी है, ऐसी मेंटालिटी को सपोर्ट करना है जिसको रोका जाना चाहिए, कॉल आउट करके सबके सामने लाना चाहिए है, तो भाई आपकी इच्छा, डेमोक्रेटिक कंट्री है, फ्रीडम ऑफ स्पीच सबके पास है। आओ बात करते हैं neyoo के लिए। तो सबसे पहले मैं बोलना चाहूंगा कि मैंने sanya के केस में जब पूरी कम्युनिटी उसको गाली दे रही थी, उसको मोलेस्टर का टैग दे रही थी, सेक्सुअल हैरेसमेंट का टैग दे रही थी, सब लोग उसको उल्टा सीधा बोल रहे थे, तब मैंने अपने चैनल पे वीडियो बनाकर आप लोगों से गाली खाते हुए भी उसे डिफेंड करा था, ये चीज बोल के कि उन दोनों का आपसी मामला था, केवल एक तरफ की बात आपको बताई जा रही है, दूसरी तरफ से क्या हो रहा है कुछ भी आप लोगों को पता नहीं है।
उसके बेसिस पे अगर आप लड़की के रिप्लाईज ना देखते हुए केवल neyoo के मैसेजेस देख रहे हो तो उसको ऐसे टैग्स देना गलत है। वीडियो आज भी मेरे चैनल पे पड़ी है, कभी भी जाके आप देख सकते हो। उसमें तभी दूसरे समुदाय के लोगों ने बहुत गालियां दी थी, neyoo के सपोर्टर्स या फिर कहें तो गॉडल की जनता ने हमें बहुत प्यार दिया था। लेकिन आज neyoo भाई ने गलत करा है, उन्हें कॉल आउट किया जाने वाला है, तो वही snehil बुरा बन जाएगा। मैंने neyoo को तब भी डिफेंड किया था जब रिसेंटली उसकी स्ट्रीम पे देवेश ने आकर उसके बारे में काफी सारी उल्टी सीधी बातें करी थी, उससे लाइव स्ट्रीम पे डिबेट करने लग गया था डिस्कॉर्ड पे, उसके ऊपर भी मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाई थी, वो भी मेरे चैनल पे आज भी पड़ी है। बात करें कि हुआ क्या, तो काफी सारे लोगों को ऑलरेडी पता होगा सीन सारा, जिन्हें नहीं पता जरा यार थोड़ा सा व्यूअर डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे एडवाइस करूंगा, क्योंकि ऐसे शब्दों का प्रयोग किया गया है, ऐसी चीजें उस वीडियो में कि हो सकता है आपका मानसिक संतुलन थोड़ा सा हिल जाए वो चीजें देखने के बाद में, आप थोड़ी देर के लिए नॉर्मल ना रहो। तो हेडफोन्स और व्यूअर के डिस्क्रिप्शन दोनों के प्रयोग से इस वीडियो को देखना।
Hmm?
Yo, why are you black?
What's your age?
Why not white?
What, what's your age? What's your age?
Why?
I didn't know if I f your mom, you will come out. I should have not f your mom. You small bitch. You f- small.
Yo, bro, you can't even because
You small. Small. Do you have small? Golu golu? Small. I would have your mom throat.
you're small dick.
I I put my in your mom's mouth.
Your mom is a small dick.
And I put I put my in your mom's mouth and it came out of her.
Dick.
Yeah, कोटे पे बिठा दूंगा बहन की तेरे मुंह- अबे अबे फंस जाऊंगा केस में तेरे।
अब देखो ओमेगल या ओमे टीवी ये ऐसे प्लेटफॉर्म है जहाँ पे बहुत ऑफेंसिव बातें करी जाती हैं, ऐसी ऐसी चीजों पे रिमार्क्स करे जाते हैं जो पब्लिकली शायद आप कभी बोल भी नहीं सकते। एन वर्ड का बहुत ज्यादा प्रयोग किया जाता है, रेसिज्म हद से ज्यादा किया जाता है। 18 प्लस प्लेटफॉर्म होने के बाद में भी अंडर 18 लोग आते हैं यहाँ पे और बहुत उल्टी सीधी बातें करते हैं। तो इसमें एक पॉइंट मैं जरूर से रखूंगा कि हाँ, उस लड़की की नहीं, उस लड़की के माँ बाप की ये गलती है कि उन लोगों ने ध्यान नहीं रखा कि उनकी बेटी क्या यूज कर रही है। वीडियो में भी वो लड़की हद से हद 10 साल की लग रही है और 10 साल की उम्र में हर कोई इमेच्योर होता है, हर किसी को अकल नहीं होती, कुछ भी बंदा कभी भी बोल देता है। तुम अपनी 10 साल की उम्र के कोई भी किस्से याद करोगे तो तुम्हें भी लगेगा कि यार तुम क्या-क्या बोल दिया करते थे। बट उसके रिस्पॉन्स में कोई 24 साल का आदमी अगर तुम्हें धमकाने लग जाए, तुम्हें कोठे पे बिठाने की बातें करने लग जाए, तुम्हें ही थ्रेट्स देने लग जाए, तुम्हारी मदर को उल्टा सीधा बोलने लग जाए, तुम्हारे प्राइवेट पार्ट्स पे कमेंट करने लग जाए, तुम्हें सेक्सुअलाइज करने लग जाए, specially if you are a girl, तो भी गलती उस 24 साल के लड़के की नहीं है जो खुद 18 प्लस होके 18 प्लस वेबसाइट पे ही था। उससे 18 प्लस वाला बिहेवियर एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए है, क्योंकि मैच्योरिटी तो 10 साल की बच्ची में होगी। उसने why are you black कैसे बोल दिया, उसने काला कैसे बोल दिया। एक तरफ एक 24 साल का लड़का है, जस्ट इमेजिन करो दो लोग हैं, एक तरफ 10 साल की बच्ची है जिसने काला बोल दिया और दूसरी तरफ वही लड़का है जो 24 साल का है जिसके 6,70,000 सब्सक्राइबर हैं, जो कई सालों से यूट्यूब पे है, और वो उसको इतनी गंदी गंदी बातें बोल रहा है, ऐसे थ्रेट्स दे रहा है और ऐसी ऐसी बातें बोल रहा है कि तेरी मम्मी के मुंह से डाला था, नीचे से निकाला था, और वो इस बात को ऐसे डिफेंड कर रहा है कि अरे उसने मुझे काला भी तो बोला था। मतलब कितने इनसिक्योर तुम हो सकते हो ऐसी बात बोलने के लिए।
How immature do you have to be to make such remarks on a 10 year old girl? और बात करें कि कैसे neyoo के केस में अलग है और बाकी क्रिएटर्स के केस में नहीं था, तो neyoo भाई जो खुद इतना ज्यादा इनसिक्योर हो जाते हैं कि अगर एक 10 साल की बच्ची उन्हें काला बोल दे तो वो ऐसी बातें करने लगते हैं, वही neyoo भाई किसी और की शक्ल पे कमेंट करने से पहले एक बार भी नहीं सोचते।
तेरी माँ की, समझा मारी के तेरा क्या डीपी देखूँ तो अबे के बच्चे जैसी तो तेरी शक्ल के जैसी तो तेरी शक्ल है।
चेहरे को लेके हो सकता है तुम बोलो कि भाई उसने चेहरे पे कमेंट करा, बट neyoo भाई तो कह रहे हैं कि उसने रेसिज्म करा, तो neyoo भाई खुद तो रेसिज्म बिल्कुल भी नहीं करते होंगे। क्या फर्क पड़ता है भाई, कोई लड़की नॉर्थ ईस्टर्न है तो उसको मोमोज बोल दो, उसको रेसिज्म थोड़े ना कहेंगे क्योंकि neyoo भाई कर रहे हैं। अच्छा ऐसा हो सकता है कि neyoo भाई बोले कि यार नहीं नहीं उसने चेहरे पे कमेंट नहीं करा, रेस पे कमेंट नहीं करा, उसने तो मेरे बॉडी पे कमेंट करा, तो neyoo भाई बॉडी शेम तो बिल्कुल भी नहीं करते होंगे दूसरों को, है ना।
हेलो भाई, इसको तो कुछ है ही नहीं। हेलो
Moi, je t'ai fait ça avec mes objectifs.
आ, भाई तो कुछ था ही नहीं, रोड था, सीधा रोड, सीधा रोड था, सीधा रोड, सीधा रोड था, सीधा रोड, कुछ था ही नहीं, कुछ था ही नहीं।
और सबसे ताज्जुब वाली बात यह है कि ये क्लिप भी हाल फिलहाल की ही है जब भैया ome tv पे स्ट्रीम कर रहे थे, और ये 10 साल वाली बच्ची के साथ ही सारी हरकतें करने के बाद वाली क्लिप है। तो अपनी गलतियों से neyoo भाई ने सच में बहुत कुछ सीख लिया है। और ये, अ, ये इशारे क्या होते हैं भाई, जस्ट इमेजिन करो कि तुम सड़क पे चलते हुए किसी लड़की को देख के उसे दिखा के ऐसे इशारे करने लग जाओ, तो भाई पब्लिक से तो तुम पिटोगे ही पिटोगे, साथ में तुम्हारे ऊपर केसेस और लगेंगे और अंदर जाओगे वो अलग। बट neyoo भाई ने करा है तो फिर वो गलत कैसे हो सकते हैं, सामने वाले की फॉल्ट होगी उसमें भी। और फर्क इसलिए है neyoo के केस में क्योंकि भैया पहली बार ये सारी हरकतें नहीं कर रहे। ये जो मैंने एग्जांपल दिखाया वो सब तो थे ही, लेकिन तुम बार बार आओ ऐसी चीजों पे माफी मांगो, बोलो कि तुम गलत है, लेकिन उसके बाद फिर भी कुछ मत सीखो। जैसी तुम्हें छोटी सी बात पे भी गुस्सा है, भले ही वो चीजें तुम खुद करते आए हो उससे भी बड़े लेवल पे दूसरों के साथ, लेकिन तुम्हें गुस्सा आ गया तो तुम कुछ भी कर सकते हो और वो जस्टिफाइड है, चाहे सामने कोई भी हो, चाहे 10 साल की बच्ची हो जिसको तुम खुद बोल रहे हो what is your age, what is your age, उसके बाद में तुम स्मॉल स्मॉल गोलू गोलू ऐसे शब्दों का प्रयोग कर रहे हो, स्मॉल स्मॉल बार बार बोल रहे हो, you small bitch, you small बोल रहे हो, तो तुम्हें पता है कि वो लड़की छोटी है, तुम्हें दिख रहा है, तुम रियलाइज कर चुके हो कि वो छोटी है, बट तुम्हारा गुस्सा इतना ज्यादा बड़ा है कि तुम अपनी ऑडियंस को सिखा रहे हो कि गुस्सा आए तो चाहे कुछ भी हो जाए तुम कर सकते हो, तुम बोल सकते हो, और बाद में स्ट्रीम पे आके माफी भी मत मांगो, उसको भी डिफेंड करते रहो कि अरे उसने भी तो मुझे बोला था, उसने भी तो मुझे बोला था। फिर चाहे तुम स्ट्रीम पे बोलो, चाहे तुम इंस्टाग्राम पे स्टोरीज डाल के बोलो, लेकिन डिफेंड करना जरूर है कि उसने तो मुझे काला बोला था। मोमोज वाले कमेंट में भी आपने बोला था कि हाँ आपने गलत किया था, लेकिन आपने क्या सीखा? कुछ नहीं। इससे पहले भी आप काफी बार कमेंट्स कर चुके हो लोगों के सामने गुस्से में आने पे। आप इस तरीके की धमकियां भी दे सकते हो एक लड़की को।
बेटा तू मुंबई में रहती है समझी ना, ज़्यादा बज मत, कभी दिख गई ना एक आध दिन
कभी भलते भी एरिया में दिख गई ना, फिर तेरे को बताऊंगा कि one piece, two piece, three piece, फिर फोर फाइव पीस करके भेजूंगा वापस से। फिर आएगा तेरे कौन आएगा बीच में, तेरा छावा आएगा। हाँ, अब एक चापटी देगा और छावे को भी तेरे।
इसको भी उनके फैंस ने कुछ ना कुछ लूप होल निकाल के डिफेंड कर ही लिया था, लेकिन neyoo भाई ने क्या सीखा? कुछ नहीं। अब बात करें neyoo भाई के इस चीज के ऊपर रिस्पॉन्स को लेके,
मैं अब भी हमेशा लाइव आता हूँ। मेरे को हेटर बोलता है काला है, ये है, कलवा, ये वो, रियल लाइफ में बोलते हैं, ठीक है। मेरे को हर बार, मैं हूँ, मैं हूँ काला, ठीक है। मेरे को हर बार रेसिज्म मेरे को झेलना पड़ता है, हर बार मेरे को ये देखना पड़ता है कि कोई मेरे को काला बोल रहा है, कोई मेरे को ये बोल रहा है। मैं हमेशा हर, हर चीज़ में ऐसा इग्नोर करता हूँ। तुम देखे हो मैं ओमनी टीवी करता हूँ, मैं कभी जो बाहर के लोग रहते हैं वो हमेशा रेसिज्म करते हैं, ठीक है। जो भी यूएसए के लोग रहते हैं मंकी ऐप पे, इसके पहले भी अपन दो दिन से कर रहे हैं, मेरे को कितने लोगों ने बोल दिया, ये बोल दिया, वो बोल दिया, हर बार मेरे को बोलते हैं। वो लड़की ने भी बोला, मेरे को ये चीज़ का गुस्सा है कि वो एक तो छोटी सी है, वो ऐसा कैसे बोल रही है मेरे को।
तो neyoo भाई ने तुम्हें साफ साफ बोला कि इतने सारे लोग मेरे को तुम लोगों के सामने ही काला बोलते हैं, एन वर्ड बोलते हैं, तो पता है तुम एक चीज और कर सकते हो कि उस प्लेटफॉर्म पर जाओ ही मत। अगर आपको इतनी ज्यादा तकलीफ होती है, आपसे बर्दाश्त नहीं होता है, तो मत जाओ, क्योंकि आप लोगों को कंट्रोल नहीं कर सकते। आप उसको गालियां देने से आप गोरे नहीं हो जाओगे। आप एक इन्फ्लुएंसर हो और अगर आपको ये सब चीजें इतने ज्यादा बड़े लेवल पे ऑफेंड करती हैं तो आपको सोशल मीडिया पे नहीं होना चाहिए। आपको ब्रेक लेना चाहिए, आपको थेरेपी सीख करनी चाहिए, आपको थोड़ा सिक्योर होना चाहिए इन चीजों को लेके, उसके बाद सोशल मीडिया पे आना चाहिए, क्योंकि भाई ये इंटरनेट है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है सबके पास में। यहाँ पे कीबोर्ड वॉरियर्स बैठे हैं, कुछ भी लिखेंगे कुछ भी। आप तो फिर भी अपने फेस को लेके इतने ज्यादा इनसिक्योर हो, आप इंस्टाग्राम तो चलाते ही होगे। अगर किसी बंदे की कोई रील आती है जिसमें उसके पैर नहीं है तो बंदे bro is 50% downloaded, bro is a living advertisement of KitKat, ऐसे ऐसे कमेंट्स करते हैं। तो अब 24 साल के होके साल 2024 में सोशल मीडिया पे इतने सालों से होने के बाद भी ये चीज नहीं समझ पा रहे हो, तो सच में आपको ब्रेक लेने की, सच में आपको थेरेपी की, सच में आपको हेल्प की बहुत ज्यादा जरूरत है। आप कहते हो कि यार तुम लोगों को नहीं पता, भाई मेरा खुद फेस कलर ऐसा रहा है, मैं इतने टाइम से सोशल मीडिया पे हूँ, मेरे को तो काले के साथ साथ मोटा, गंदी शक्ल का पता नहीं क्या क्या बोलते हैं। अगर इतनी इतनी चीजों से अफेक्ट होने लग गए तो भाई सोशल मीडिया तुम्हारे लिए नहीं बना है। और प्लीज इस बात को समझो कि अगर इस तरीके के कमेंट्स कोई आपके ऊपर करता है तो it does not reflect how you are, it reflects how they are. ये उनकी पर्सनालिटी, उनका कैरेक्टर दर्शाता है, आपका नहीं। आप बार बार ऐसी चीजें कर देते हो, बाद में आके सॉरी बोल देते हो, फिर जब दोबारा गुस्सा आता है तो दोबारा लिमिट क्रॉस कर जाते हो, आप फिर ऐसी चीजें करते हो, फिर सॉरी बोल देते हो, और उस सॉरी में भी कोई ना कोई जस्टिफिकेशन जोड़ देते हो कि उसने भी तो ऐसा करा। आप लोगों को इस तरीके से इन्फ्लुएंस करते हो कि कुछ भी आप कर सकते हो अगर आपको गुस्सा आ रहा है। और आपने खुद पूछा था ऑडियंस से, तो हाँ आप सच में इस तरीके से इन्फ्लुएंस कर रहे हो। इसका साफ साफ असर दिख रहा है मेरे इंस्टाग्राम स्टोरीज के रिप्लाईज पे। देखो यार, गुस्सा आना बहुत ही नेचुरल बात है, ह्यूमन इमोशन है, सबको गुस्सा आता है, लेकिन उस गुस्से को आप चैनलाइज कैसे कर रहे हो? उस गुस्से में अगर आप किसी का सर फोड़ दे रहे हो तो आपको जेल होगी।
अगर आप कोई इलीगल चीज कर दे रहे हो जो कि आपने करी तो उसके कॉन्सिक्वेंसेज आपको भुगतने पड़ेंगे, नुकसान उसमें आपका ही है। और जितने भी लोग डिफेंड कर रहे हैं neyoo भाई को ये बोल के कि वो लड़की की गलती थी, सामने से उसने प्रवोक करा, 18 प्लस प्लेटफॉर्म पे है, तो neyoo भाई ने जो करा वो एक इलीगल चीज है। माइनर को थ्रेटन करना, माइनर को अब्यूज करना इलीगल होता है और किसी को मार देना भी इलीगल ही होता है। तो आपके लॉजिक के हिसाब से अगर neyoo भाई के हाथ में गन है और 10 साल की बच्ची नादानी में आकर उसको बोल दे रही है कि अरे आप इतने काले क्यों हो, और neyoo भाई गुस्से में आके उसको ठोक दे रहे हैं, तो वो भी आपके हिसाब से जस्टिफाइड होगा, है ना? अगर आपको गुस्सा आता है, ये चीजें आपको बर्दाश्त नहीं है, तो इस गुस्से को आप चैनलाइज करो, अपनी अपीयरेंस को सुधारो। अपीयरेंस आप डेफिनेटली चेंज कर सकते हो अगर आप जिम ज्वाइन करो, अपनी फिटनेस पे ध्यान दो। जब पर्सनालिटी इंप्रूव होगी तो कॉन्फिडेंस भी आएगा और लोगों का शक्ल से पहले आपकी बॉडी के ऊपर ध्यान जाएगा और शक्ल पे भी बहुत पॉजिटिव चेंजेस आते हैं जब आप अपनी फिटनेस के ऊपर ध्यान देते हो। लेकिन वो सब नहीं करना। आपके छह लाख सत्तर हजार फॉलोअर जरूर हैं, लेकिन आपको उनकी तरफ जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है वो नहीं समझनी है। खुद चाहे कितनी भी छोटी सी बात पे ट्रिगर हो जाओ और उसमें कितनी भी लिमिट्स क्रॉस कर जाओ, वो आपके लिए ठीक है। उसकी अकाउंटेबिलिटी लेने के टाइम पे आप ब्लेम किसी पे भी डाल सकते हो, फिर चाहे वो 10 साल की बच्ची क्यों ना हो, लेकिन बोलने के टाइम पे आप उसी 10 साल की बच्ची को चाहे सेक्सुअलाइज कर दो, उसे कोठे पे बिठाने की बातें करने लग जाओ, उसकी मदर के बारे में आउटरेजियस कमेंट्स करने लग जाओ, वो सब ठीक है। और जितने लोगों को लगता है कि ये मैटर इतना ज्यादा सीरियस नहीं है, ये सब तो चलता रहता है अपनी कम्युनिटी में, तो आपको याद दिला दूं, गेमिंग कम्युनिटी में बाहर के एक स्ट्रीमर रह चुके हैं डॉक्टर डिसरिस्पेक्ट नाम के, जिनका नाम आपने शायद सुना ही होगा। उन्होंने ट्विच पे उस टाइम पे एक फीचर हुआ करता था विस्पर नाम का, उसको यूज करके एक अंडर 18 बच्चे को, जिसका जेंडर भी अभी तक नहीं पता, उसको इनअप्रोप्रिएट मैसेजेस कर दिए थे, तो उनको ट्विच से कैंसिल कर दिया गया था, उनका यूट्यूब चैनल डिमोनेटाइज कर दिया गया था, उनको उन्हीं की कंपनी ने फायर भी कर दिया था। इतने सीवियर एक्शन ले लिए गए कि अपनी ही कंपनी से निकाल दिया उस बंदे को, किस वजह से कि एक माइनर को इनअप्रोप्रिएट मैसेजेस कर दिए मात्र। और यहाँ पे तो neyoo भाई ने कैसी कैसी बातें करी हैं वो आप कई बार सुन चुके हो। अब यार काफी सारे लोग बोलेंगे कि भाई छोड़ भी, अब तो neyoo ने अपॉलोजी दे दी, क्यों उसके पीछे पड़ा हुआ है, उसको रियलाइज हो गई गलती, गलती तो इंसान से ही होती है। अगर सच में neyoo भाई को अपनी गलती रियलाइज नहीं होती तो क्या वो सेम डे स्ट्रीम करके थोड़ा सा अपोलोजेटिक नहीं होते? वो कहीं पे भी उस स्ट्रीम में अपोलोजेटिक नहीं थे, उसको बाद में उन्होंने डिलीट भी कर दिया। बार बार वो उस बच्ची पे ब्लेम डाल रहे हैं कि सामने से उसने बोला मुझे काला बोला, मुझे गुस्सा आ गया। इनफैक्ट वो स्ट्रीम प्राइवेट कर देने के बाद में neyoo भाई ने हमारे इंस्टाग्राम के ऊपर एक स्टोरी भी लगाई जहां पे बोला I am sorry for whatever happened, I guess it is my mistake, और फिर बाद में वो स्टोरी को भी डिलीट कर दिया। और जब उसके बाद में neyoo भाई को पता लगा कि इतना ज्यादा आउटरीच उनके खिलाफ में हो रहा है, कम्युनिटी के बाहर के भी लोग इतना ज्यादा उनके अगेंस्ट बोल रहे हैं, इतना स्ट्रॉन्ग बैकलैश उनको मिल रहा है, तब जाके उन्होंने प्रॉपर स्टोरी लगाई, पुरानी स्टोरीज को डिलीट करके। उसमें भी हम्बल अपॉलोजी मांगी, लेकिन उसमें भी खुद को डिफेंड किया कि उसमें तो रिस्पॉन्स था मेरा क्योंकि किसी ने मेरे को ब्लैक बोल दिया था। और यहाँ पे तो माइनर इन्वॉल्व है भाई, हमारी bgmi कम्युनिटी का ही एक क्रिएटर हुआ करता था मदन कुमार, जिसको 2000 में पुलिस ने अरेस्ट कर लिया था क्योंकि उसने वल्गर और ऑब्सीन कॉन्वर्जेशन करी थी अपनी लाइव स्ट्रीम पे विमेन के साथ। चेन्नई पुलिस के साइबर क्राइम विंग ने मदन के रिलेटिव के घर से ही उसको उठा लिया था औरतों या फिर लड़कियों के साथ में गंदी बातें करने के लिए। तो ये कोई गलती नहीं है, ये मेंटालिटी है जो कि ऐसे तो चेंज होने से रही। जब तक कोई एग्जाम्पल सेट नहीं होता है तब तक कुछ नहीं होने वाला। और सबसे ज्यादा ताज्जुब की बात यह है कि इसमें कार्निवल गेमिंग शांत बैठे हैं। कार्निवल की तरफ से एक स्टेटमेंट नहीं आया जहां पे डॉक्टर डिसरिस्पेक्ट की उसकी खुद की कंपनी ने उनको निकाल दिया। यहाँ पे कार्निवल गेमिंग अपना कंटेंट क्रिएटर नहीं निकाल पा रहे हैं, एक स्टेटमेंट नहीं निकाल पा रहे हैं। ऐसा नहीं है इन चीजों के ऊपर एक्शन नहीं लिया गया है पास्ट में। अपनी ही bgmi कम्युनिटी में ऑरेंज रॉक यानी कि ओआर ने 420 ओपी को निकाला था जब उसने रेसिस्ट रिमार्क्स कर दिए थे, और आज 420 ओपी का कंटेंट आप देखोगे तो आपको पता चलेगा किस तरीके से उस बंदे ने इवॉल्व किया है, इंप्रूव किया है। तो कई बार तुम्हारा ठोकर खाना बहुत ज्यादा जरूरी होता है in order to grow. Example set होना लोगों के सामने बहुत ज्यादा जरूरी होता है, वरना कोई भी आगे आकर भी जो मन करेगा वो करेगा और उसके बाद भी बड़ी बड़ी ऑर्ग्स में बैठ के सैलरी और ब्रांड डील्स लेता रहेगा। और इस सब के बाद में काफी लोग बोलेंगे कि भाई तो इंटरनेट पे क्यों बज रहा है, उससे क्या फर्क पड़ेगा। तो पहला तो कॉल आउट करने से लोगों के सामने एग्जाम्पल सेट होता है, लोग थोड़ा सोचेंगे ये सब चीजें सोशल मीडिया पे करने से पहले। और दूसरा, मैंने ये ट्वीट करा है जिसके लिए मैं चाहता हूं कि आप लोग भी जा जाकर उसको रीपोस्ट करें और उसके कमेंट सेक्शन में मुंबई पुलिस को, यूट्यूब को, कार्निवल गेमिंग को टैग करें, इंस्टाग्राम स्टोरीज पे भी इनको टैग करें और इनसे सवाल पूछें कि कैसे ये सारी चीजें अलाउड हो सकती हैं। अगर यहाँ तक वीडियो देखी और उसके बाद neyoo को तुम डिफेंड करना चाहते हो तो मैं सुनना चाहूंगा तुम्हारी बातें। मुझे कमेंट सेक्शन में तुम्हारा इंतजार रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।